बगवान स्री किष्ण के जनमों सब पर आप सभी देश वासियों को हारदिक सुपकामनाएं दोस्तों आप देख रहे हो जिन्दगी विद लिलादर यूटूब चेनल दोस्तों आप सभी को स्री किष्ण जनमाष्ट में की हारदिक सुपकामनाएं आज हम बताएंगे आपको हमारे गाउं गंदीपली में इस दित परमुक जहकिया जो स्री किष्णी जनवाश्ट पर दोजार बीस में बनाई गई देकि कितनी अच्छी और सुंदर जहांelt के आमारे गाउं गंदी पलिव में स्रीचुमत कारिस और महादेव मंदिर के परागन में बनाए गई इन जह क्योंके आप भी दर्शन किएए साथ में आणत लेज़े कितनी अच्छी जहांelt के आमारे गाउं बनाए जाती है ये नए मंदिर जो नव निर्मान किया गया है अभी मंदिर का उस मंदिर की सीडियों पर यह जाक्या बने गई है बहुत ही सुन्दर जाक्या बहुत ही सुन्दर मनोरम तरसे इस वीडियो में हमने जाक्या बनाने वाले दोस्तों की कुछ तस्वीरे भी एड़ की है आप भी जरूर देखें यह हमारे गाउं के कुछ दोस्तों की तस्वीरे हमने इमेड़ की है जो इस मंदिर प्रांगन में बनी जाक्यों में अपना विशेश रोल इन लोगों ने अदा किया है स्री चमतकारेस और महादेव प्रांगन में बनी यह जाक्या अपने आप में बहुत ही अदबुत और एक बहुत ही सुन्दर जाकी अपने आप में परतित होती है यह हमारे गाउं स्री चमतकारिस और महादेव के प्रांगन में बनी हुई जहां क्या है बहुत अच्छा लोगों का स्योग और गाउं में इस परकार की प्रोग्राम होते रहने चाहिए बहुत ही संदल जहां क्या चोटे से लगर बड़ों तक सभी इसमें अपना अपना योगतान देते हैं यही गाउं की पेचान भी होती है दोस्तों अगर आपकी यादेत आजा हुई हो तो इस वीडियो को जरूर सेयर करें बवान स्री किष्णे के जन मुस्व पर हमने आपकी यादा ताजिय करने के लिए पिछले साल की यादे सेयर की है यह से अच्छे और इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें इस परकार के वीडियो हम आपको जिन्दे की विद्लिलादर योट्यूब चैनल पर उपलब्द करवाते रहेंगे जय स्री किष्णा हर हर महादेव की जय दन्यवाद